हेलो फ्रेंज कैसे आप से स्वागत है आपका हमार यूटीब चनल में दोस्तों आज का जो हमार टॉपिक है वो है चिकन लूज प्लाजो के ऊपर और इसमें हम लाइनिंग किस तरह से अटेच करते हैं उसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हो देखे बहुत असान किस चिकन का डिजाइन होता है वो निचे की तरफ मौरी में बना होता है और यह थोड़ा सा दो से धाइए इंच का तकरीबन प्लेन होता है कपड़ा उपर से तो यह देखें यह मेरी मौरी बनी हुई है और मुझे नीचे अपने प्लाजो को मोड़ने की जरूरत नहीं है तो मैं इसको देखिए अपनी हिप के अकॉर्डिंग सेट करूंगी पहले जितना आपका हिप साइज हो उससे पांच इंच एक्स्ट्रा इसको फोल्ड करके रख लीजिए फालतु कपड़ा आपका बच जाएगा उसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हो तो देखिए मैंने इ हिप से पांच इंच एक्स्ट्रा रे लिया है आप भी अपनी हिप से पांच इंच एक्स्ट्रा रखके इसको मोड सकते हो तो यहां पर जो मेरी लंबाई थी वह मैंने सैंतिस इंच ली है और उपर की तरफ दो से धाई इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्क यह हम अपन सेट कर सकते हो लेकिन थोड़ी सी मार्किंग थी तो मैंने सेट कर लिया तो अब यहां पर आपका जितना हीप राउंड हो उसका चौथा भाग लीजिए यानि कि मेरा जो हीप राउंड है वह 14 इंचे में 11 इंच पर यहां पर निशान लगाऊंगी और उससे धाई इंच एक् जहां पर मैंने रेडी लेंथ का निशान लगाया है वहां से मैं यहां पर इसके क्रॉचेरी का निशान लगाऊंगी जो कि मैं 14 इंच पर लगाऊंगी आप 13 इंच भी लगा सकते हो आसन भी आपने अपना हिप के अकॉर्डिंग ही लगाना है जितने आपकी हिप हो उसका चत्ह भाग लीजिए और उसमें यहां पर दो से धाई इंच इंकलोड कर दीजिए ठीक है तो यह देखिए यहां पर मैं दो इंच एक्स्ट्रा लगाऊंगी आगे से निशान तो इस निशान को यहां तक करूंगी सिधा और यहां से हलका सा कव दोंगी ज्यादा नूंगा यहां पर महरी 13 इंच की लगाऊंगी तो अब यहां से स्केल रखके इसको यहां पर इस तरह से शेप दे दोंगी अगर आपके पास स्केल नहीं है शेप वाला तो आप हलके हलके हाथों से यहां पर नीचे तक इंचे टेप रहके निशान लगा सकते हो तो अब इसी मार्कि कोई भी निषयान नहीं लगे लाना में प्लाजो या मिए म chaydın Podcast अर्लěुए चिकन प्लाजों कोई भी निषयान नहीं लगाना है में लीचा यहते हैं ठीचान हमेशन मिएशन को बनाने के मुछ पर में निफव कहा बनी है तो चलिए इसको उठाती हूँ मैं अब लाइनिंग का फैबरिक लूँगी मैं लाइनिंग का फैबरिक मैंने दो मिटर यूज किया है आप इसको कम भी यूज कर सकते हो तो देखे ये टू फोल्डर है और इसको मैं एक बार इस तरह से फोल्ड कर दूंगी नीचे से ये फोल कर लिजिए और इसे हिसाब से आप अपनी रान को फैबरिक भी वोल्ड कर सकते हो तो फोर फोल्डर में हो गया जस्ट हमने अपना प्लाजो का जो चिकन प्लाजो का फैबरिक है उसको अपर रखना है और इसी शेप में इसको कट कर देना है वी कृत कर देना है लिज के कुछ इस तरह से कर्टिंग होगी नीचे से मैंने 2,5 इंच ओपर ही रखा है लाइनिंग वाला फैब्रिक तो यह देखे चलिए इसकी सिलाई करते हैं अभी तो स्टिचिंग के लिए सबसे पहले मैं अपने लाइनिंग वाला पार्ट लूँगी लाइनिंग वाले पजामे को उसी तरह से तो यह देखे जस्ट हम जैसे आसन को अटैच करते हैं दोनों आसनों को पकड़के मैंने इस तरह से लगा देनी है नीचे तक और दूसरे असन पर अभी सिलाई लगा लोंगी और इन सिलाईों को आप डबल कर लिजिए ठीक है और दूसरी को भी मैं ऐसे ही आपने देखे नीचे की सिलाई लगानी है जो जैसे हमने आसन की सिलाई लगाई है उसी तरफ से इसको भी हमने सिलाई लगानी है अंदर की तरफ इसको मोड़ना है यह देखे इस तरह से दबल फोल्ड करते हुए आपने सिलाई लगानी है जैसे हम नॉर्मल अपने लाइन कमीज की उपर सिलाई करते हैं नीचे फोल्डिंग के लिए लाइनिंग की अंदर से वैसे ही हमने इसको लाइनिंग को फोल्ड कर देना है नीचे वाली साइड आ यह पर मोरी बनाते हैं तो दूसरी वाली साइड से भी मैंने ऐसे ही फोल्ड कर लेना है डबल फोल्ड करके ार हमें नीचे से मोशी से लेकर ऊपर तक सालक माथ भूँए दूसरी साइड अपनी सिलाई लगानी है ठीक है एफ्रेंस यह देखिए यह आसन हो गया और दूसरी साइड इसी तरह से मैंने अच्छे से सेट करते हुए अपनी सिलाई लगा देनी है और यह सिलाई में आधा इंच के करीब लगाऊंगी यहाँ पे सिलाई को पका कर लीजिए अच्छे से ध्यान से तो यह देखिए इसी तरह से आसन के उपर से सिलाई घुमाते हुए मैं दूसरी तरफ सिलाई लगा दूँगी मोरे की और इस सिलाई को यहाँ से भी आपने डबल कर लेना है ठीक है फ्रेंड्स यह देखिए अभी मैं निकालूंगी यहाँ पे तो यह देखिए हमारा लाइनिंग वाला पजामा स्टीच हो चुका है अब हमें चिकन का प्लाजो स्टीच करना है सेम उसी तरह से जैसे मैंने अपने लाइनिंग की आसन की सिलाई की है ना इसी तरह से सेम अपने चिकन फैबरिक की सिलाई मैं करूंगी आसन की यह देखें दोनों को set कर लीजिए अच्छे से यहां पे अपने आसन की लगा दीजिए बहुत ही simple way में आपको बताऊंगी I think आपको यह समझ में नहीं आ रहा होगा कि मैं क्या कर रहे हैं दिदी क्या कर रही है जो भी आप मुझे बोलते हो तो मैंने यहां पे आसनों की सिला कर लिए ठीक है तो ऐसे जस्ट मैंने अपना जैसे हम प्लाजो रेडी करते हैं तो नीचे मोहरी की सिलाई तो लगाने की मुझे जरूरत नी है क्योंकि नीचे डिजाइन बना हुआ है यहां से भी मैं आपने आसन की सिलाई उपर तक घुमाऊंगी आधा इंच के करीब यह चुह जिसोड़ाई कर लिजे हैं अब यहां पर आसन की दर्थ सिलाई उपर आपने यह देखिये मैं नीचे तक सिराइं लगा दूं कि और इस इसस इलहाई को कर लोगई यहां से तक ह्यां सिर्क मेने कर लिए कJust हमने इसको सीध मीज़ा है इस जाँ आपका चिकन के पलाजो लें उसको आपट कर लै ज़े अघडाय उड़ी तक सिर्क उसको हमने सीधा नहीं करना है, जस्ट एक साइड की लेग इस तरह से अंदर डाल देनी है, दूसरी साइड की लेग में डाल देनी है, ठीक है, दोनों अंदर उल्टी साइड में आ जाएंगे, इसको सेट कर लीजिए, और जितना मैंने उपर से जब मैंने कटिंग की थी, यह चिकन वाले फैब्रिक का दो इंच उपर से कपड़ा छोड़ देना है और नीचे इसको कच्ची सिलाई के साथ पूरे चिकन प्लाजू को कच्ची सिलाई के साथ लाइनिंग के साथ अटेच कर लेना है ओपर मैंने दो इंच छोड़ा है जैसे मैंने लाइनिंग का फैब्रिक कट किया था वैसे ही मैं इसको कच्ची सिलाई के साथ यहां पे लाइनिंग का फैब्रिक चिकन के फैब्रिक के साथ अटेच कर दूँगी ये देखे थोड़ा बहुत अगर lining का fabric इदर उदर हो जाए तो भी चलेगा क्योंकि अंदर सिलाई है अंदर दिखेगी नहीं ये देखे इसको अच्छी तरह से set कर लीजिए lining का plazo अंदर की तरफ चला गया है मैं उल्टा करके दिखाते हूं आपको ये देखे ये इस पजाम कोई इदर उदर नहीं होगा कुछ भी ठीक है दूसरी साइड से देख लीजिए देखे कितनी प्रॉपर सिलाई आई है हमारी अब ये हमारा आसन हो गया ये देखे मैंने इसको सीधा कर लिया है चिकन प्लाजो को ये देखे आसन की सिलाई अंदर के साथ अटैच हो कितने प्लाजो में कितनी इंच हमने इलास्टिक लेनी है और कैसे अपने इलास्टिक असान तरीके से डालनी है इसके उपर मैंने एक फुल वीडियो बनाई हुई है उसका लिंक में उपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूंगे आपको वहां से कर लेना तो यहां पर देखिए मैंने 2.5 इंच यहां पर कप़ा चोड दिया है ताके मैंने इसके अंदर एलास्टिक अच्छी लेनी है तो यहां पर बाह इंच के हिसाब से मैंने च्पे सी साथ इंच अपने इलास्टिक को कम लेकर पंदरा इंच ले लिया है जस्ट सेफटी पिन के साथ हमने इसको अंदर की तरफ अच्छी तरह से इंसर्ट कर लेना है पूरी इलास्टिक वैसे ही आपने बाहर की तरफ निकालनी है इस बात का ध्यान रखिए क्योंकि कहीं बार अगर हम ऐसे इलास्टिक लगाते हैं तो अंदर की तरफ घूम जाती है इस बात का ध्यान रखना है अब इलास्टिक को एक दूसरे के ऊपर अच्छे से ओवरलैप करते हुए आपने य पूरी इलास्टिक को मैंने अंदर की तरफ सेट कर देना है और एक सिलाई एकして में लगानी है ये देखे ऐसे खीचते हुए ना पीछे की तरफ से भी उतना हीचना अगे की तरफ से i scrip कुछना है दोनों से क्हीचते हुए अपने थोड़े से बड़े वखे के साथ सेंटर में लगानी है यह सिलाइं हम इसलिए लगाते हैं जब हम इससे धोटे है तो हमारी इलास्चिक जो है इकठे नहीं होती है ठीक है प्लाजो को जब आप वाश करते हो तो इलास्चिक अंद लाइनिंग का फैबरिक अपनी चिकन प्लाजो में लगा लिया है लाइनिंग वाला प्लाजो यह हमारा बनके रैडी है और आई होप दोस्तों यह वीडियो आपके लिए ज़रूर है और वीडियो पसंद आये तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक को शेयर जरूर कर और मैं चलती हूँ मिलती हो अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में तरह दो